हेलो एवरीवन, आपके स्क्रीन पर एक लेटर दिख रहा है और ये लेटर जारी किया है बिहार बोर्ड के एग्जामिनेशन कंट्रोलर ने। आज से तकरीबन पंद्रह दिन पहले का जारी किया हुआ ये लेटर है और ये लेटर बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज के टाइम पर काफ़ी सारे ग्रुप्स में भी ये घूम रहा है और इस लेटर के अंदर मेरिट नॉन मेरिट को लेकर के कुछ ज़रूरी बात लिखी हुई है। तो इस वीडियो के अंदर इसमें क्या कुछ लिखा हुआ है इसको मैं आपको पढ़ के बताऊंगा, किसने जारी किया है, कब जारी किया है, ये तमाम चीज़ें होंगी। सबसे पहले जैसा कि मैंने बताया कि ये लेटर जारी किया है बिहार बोर्ड के एग्जामिनेशन कंट्रोलर ने और डेट है इसकी बारह, इसी महीने की बारह तारीख। और उसके नीचे जो इसका मेन कंटेंट है उसको अगर आप पढ़ें तो उसमें लिखा हुआ है, उपयुक्त विषय के संबंध में सूचित करना है कि आपके द्वारा माननीय मुख्यमंत्री को संबोधित पत्र में STET 2019 के घोषित परीक्षा फल के qualified merit and qualified in not merit column को अर्थहीन बताते हुए STET 2019 के स्कोर से मेरिट नॉन मेरिट को हटाते हुए शीघ्र प्रमाण पत्र उपलब्ध कराने का अनुरोध किया गया था। तो इन्होंने किसी STET कैंडिडेट ने सीएम को लेटर लिख करके ये तमाम चीज़ें कही थी और ये मुद्दा काफ़ी पहले से है, कोई नया मुद्दा नहीं है। अब इसके बारे में बिहार बोर्ड क्या रिप्लाई कर रहा है वो देखिए। जो सेकंड पैराग्राफ है उसको मैं पढ़ना शुरू कर रहा हूँ। थोड़ा धुंधला है आ, तो थोड़ा आपको कोशिश करना पड़ेगा, थोड़ा ब्राइटनेस आपको बढ़ाना पड़ेगा, वीडियो क्वालिटी भी ठीक करना पड़ेगा, तभी शायद ये आपको दिखे। जो सेकंड पैराग्राफ है उसमें लिखा हुआ है कि उक्त के संबंध में अंकनीय है कि दिनांक बारह तीन दो हज़ार इक्कीस को उक्त परीक्षा में घोषित परिणाम सिर्फ क्वालिफाइड अंकित कर परीक्षा फल का प्रकाशन किया गया। पुनः इक्कीस छः दो हज़ार इक्कीस को सभी विषयों में घोषित परीक्षा फल में रिक्ति के विरुद्ध पद के अनुरूप मेधाक्रम में qualified in merit and qualified but not in merit column के साथ परीक्षा फल प्रकाशित किया गया, जिससे किसी जिसमें कोई भी संशोधन किए जाने की कोई औचित्य नहीं है। ये वाला लाइन देखिए, जिसमें कोई भी जिस तरह से रिजल्ट पब्लिश किया गया मेरिट नॉन मेरिट में वो भी आपके सामने यहाँ पर लिखा, उसके बाद लिखा हुआ है एक लाइन में कि इसमें संशोधन संशोधन का, इसमें चेंज करने का कोई औचित्य नहीं है। सबसे आखिरी पैराग्राफ देखिए, उक्त परीक्षा में शामिल सभी अभ्यर्थियों को रिजल्ट कार्ड उपलब्ध कराने की दिशा में कार्रवाई प्रक्रियाधीन है। तो ये तमाम चीज़ें लिखी हुई हैं। बिहार बोर्ड की तरफ से चूंकि ये लेटर रिलीज हुआ है, बिहार बोर्ड को जैसा इंस्ट्रक्शन था उसी हिसाब से बिहार बोर्ड ने काम किया। और ये बिहार बोर्ड का कोई नया स्टैंड नहीं है। बिहार बोर्ड इसी तरह से कई आरटीआई भी जो पब्लिक हुआ है उसमें भी यही बात कही गई है। तो अभी फिर से चूंकि अभी हाल फिलहाल का ये है जो अभी जो लेटर आप देख रहे हैं अपने स्क्रीन पर, तो बिहार बोर्ड तो अपने स्टैंड पर कायम है कि वो मेरिट नॉन मेरिट वाला कॉलम वैसे ही रखेगा और जितनी वैकेंसी उनको दी गई थी उसी के अगेंस्ट सारा का सारा रिजल्ट जो है वो पब्लिश कराया है। तो यही सारी चीज़ें थी इस नोटिस के अंदर। बाकी इस तरह के आरटीआई भी पहले आ चुके हैं, ये कोई पहला नहीं है, इस तरह के आरटीआई भी पहले, और मैंने वीडियो भी बनाया है उस पर पहले।
तो अभी के लिए यही सारी चीज़ें थी, लेकिन इसमें मेरे ख्याल में नया कुछ भी नहीं है। बिहार, जो बिहार बोर्ड है वो अपने पुराने स्टैंड पर कायम है, जो एजुकेशन डिपार्टमेंट है बिहार का उसका।